बस 1चम्मच पी लो, फेफड़ों, छाती, गले में सालों से जमा हुआ कफ बाहर निकल जाएगा, वो भी बिल्कुल तुरंत। इसको पीने से रातों रात ही ये शरीर के सारे दर्द को चूस जाएगा। आपको कभी वात रोग नहीं होंगे। आप 120 साल तक जियोगे, वो भी बिल्कुल निरोगी जीवन। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाऊंगा। दोस्तों इस नुस्खे को बनाने में आपको महज 1 मिनट लगेगा और 1 मिनट का ये नुस्खा आपके लाखों रुपयों को बचा देगा, क्योंकि ये 1 मिनट का नुस्खा सालों से ब्लॉक पड़ी आपकी छाती को, जो कब से ब्लॉक पड़ी है, उसको भी खोलने की ताकत रखता है। आपके शरीर का कितना भी पुराने से पुराना दर्द हो, घुटने घिस चुके हों, उनको भी सही कर देगा, घरीस को दोबारा बनाने का काम करेगा। यदि आपको दिल की कोई बीमारी है, उसका भी ये एक कारगर इलाज है। कोलेस्ट्रॉल को सही करेगा, मोटापे का इलाज करेगा दोस्तों। और सांस की कोई बीमारी, अस्थमा की कोई बीमारी आपको कभी जीवन में है तो आपको इस नुस्खे को जरूर आजमाना चाहिए, क्योंकि उसके लिए तो इससे कारगर कोई नुस्खा हो नहीं सकता। दोस्तों आज की इस वीडियो की जो हमारी मुख्य औषधि है वह है दोस्तों पीपली। दोस्तों पीपली एक जड़ी बूटी है। आयुर्वेद में पीपली 4 प्रकार की होती है, लेकिन यदि हम व्यवहार में बात करें तो 2 प्रकार की पीपली हमें सभी जगह देखने को मिल जाती है। एक को बोलते हैं हम छोटी पीपली और दूसरे को बोलते हैं हम बड़ी पीपली। वो दोनों आकार के अकॉर्डिंग है। हमने इस नुस्खे को बनाने के लिए बड़ी पीपली का प्रयोग करना है, क्योंकि सांस के रोगों के लिए बड़ी पीपली एक कारगर दवा की तरह काम करती है और आपके इन सब रोगों का एक कारगर इलाज करेगी, आपको इन बीमारियों से बचा देगी। दोस्तों इस नुस्खे का प्रयोग आप कई तरीके से कर सकते हैं। चाहे आपको कितनी भी पुरानी खांसी और बुखार हो, उसमें ये नुस्खा कारगर तरीके से काम करेगा। जुकाम का इलाज करेगा। यदि आपका गला बैठ गया है उसको दूर करेगा, सांस के रोगों को दूर करेगा। दोस्तों यदि आपको अनिद्रा की समस्या है और आपको नींद नहीं आती ना, तो उसका भी इससे कारगर कोई इलाज हो नहीं सकता। बस आपने इस नुस्खे का सेवन रात को सोते समय करना है और फिर देखिए आपको कैसे चैन की नींद आएगी। आपको चोट का दर्द हो, मोच का दर्द हो, उसमें भी ये एक कारगर तरीके से काम करेगा। आपके मोटापे को कम करेगा, कोलेस्ट्रॉल को सही करेगा, हिचकी की समस्या को रोक देगा। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं इस नुस्खे के बारे में, फिर आपको बताएंगे कि आपने इसका प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों ये होती है बड़ी पीपली। आपने इस नुस्खे के लिए इस बड़ी पीपली का ही प्रयोग करना है। दोस्तों, आपने इस बड़ी पीपली को कूटकर इसका पाउडर बना लेना है। जैसे कि ये हमारा पाउडर रेडी हो गया, आपने भी ऐसे ही आप ग्राइंड कर सकते हैं। ये हमारा पाउडर रेडी हो गया। दोस्तों, आपने इस बड़ी पीपली के एक चम्मच पाउडर का प्रयोग करना है, एक छोटा चम्मच पाउडर आपने लेना है। ये हमने डाल दिया। अब आपने इसके अंदर डालनी है दो काली मिर्च, वो भी कूट कर। ये हमने काली मिर्च कूट कर डाल दी है। दोस्तों, सांस के रोग हो गया, छाती में जमा बलगम हो गया, उसको निकालने के लिए काली मिर्च बहुत कारगर है। मोटापे को दूर करती है, आपके चेहरे पर नया ग्लो लाती है। और इन सब गुणों को बढ़ाने के लिए हम इसमें प्रयोग करेंगे शहद का। तो दोस्तों, आपने दो चम्मच इसमें शहद मिलाना है और इन तीनों को मिलाकर इनका मिक्सचर रेडी कर लेना है, जैसे कि ये हमारा हो गया। दोस्तों, आपने भी इस मिक्सचर को ऐसे ही रेडी कर लेना है। ये हो गई हमारी दवा रेडी सभी प्रकार के सांस के रोगों के लिए, छाती में जमा बलगम कफ को निकालने के लिए, साइनस की यदि आपको समस्या है तब भी आप इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं। अब बात आती है इसके सेवन की विधि। दोस्तों, आपने इसके आधे चम्मच का सेवन तो करना है दोपहर के खाने के बाद और आधे चम्मच का ही सेवन करना है रात को खाने के बाद, यानी आप दिन में दो बार इसका सेवन कर सकते हैं। और दोनों बार में सिर्फ आपने इसका एक चम्मच लिया और समझ लीजिए आपकी बीमारियों का खात्मा शुरू हो गया। इसको लेने से आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल सही होगा, हार्ट आपका प्रॉपर तरीके से काम करेगा, छाती में जमा सालों का कफ बाहर निकल जाएगा, ये आपके सारे दर्द को चूस लेगा। वात रोगों का भी कारगर इलाज है। तो दोस्तों, देर किस बात की है, यदि आपको या आपके किसी रिलेटिव जानकार को कोई भी सांस का रोग है तो इस नुस्खे को उनके साथ शेयर जरूर कीजिए इस वीडियो को, ताकि वो भी इस वीडियो को देखकर इस नुस्खे को अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपनी इस समस्या का घर पर ही इलाज कर दें। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और इसके साथ में जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।